नमस्कार, वेब दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और नज़र डालते हैं अचकी प्रमुक खबरों पर पुलिस को ठुला कहने पर केजरिवाल के खिलाफ शिकायत दिली पुलिस के एक कॉंस्टेबल ने मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल के खिलाफ आपरादिक मानहानी की शिकायत दर्श कराई है कॉंस्टेबल का आरोपे की हाल ही में एक इंटर्व्यू के दोरान केजरीवाल ने पुलिस कर्मियों के बारे में कथे तौर पर एक अभधर शब्दका इस्तिमाल किया गोविनपुरी पुलिस थाने में तैनात एक कॉंस्टेबल हर्विंदर ने मुक्यमंतरी के खिलाफ शिकायत दाखिल की है पुलिस आयूपत बियेस बस्साहीत अन्यवरिष्ट पुलिस अधिकारियों के पास भी ये शिकायत भेज दी गई है गोड़ तलबे की 17 जुलाई को एक नीजी चैनल को दिये गए साक्षातकार में मुक्यमंतरी अर्विन केजरिवल ने दिल्ली पुलिस के जवान को ठुला कहकर संबोधित किया था पाकिस्तान ने फिर तोड़ा सीस फायर लगादार अपनी हरकतों को जारी रखते हुए पाकिस्तान ने एक बार फिर सीस फायर का उलंगन किया है रईवार राज जम्मू के पुछ में शाहपूर कैरनी में देर तक पाकिस्तान की तरफ से जम कर फायरिंग होती रही पाकिस्तान ने पिछले पांच दिनों में साथ बार भारत की सीमा में फायरिंग की है और सीस फायर को तोड़ा है इसे पहले पाक ने गुर्वार को जम्मू सेक्टर में सीस फायर का उलंगन किया था गुरवार को पाकिस्तान की तरफ से गोली बारी में एक महिला की मौत हो गई और B.S.F. के एक जवान समय दो लोग घायल हुए थे भारत ने पाकिस्तान के और से जारी इस गोली बारी के खिलाफ कड़ा विरोध दर्श कराया है मद्य प्रदेश में जोड़दार बारिश उज्जेन में बार के हालात लंबे समय से बारिश का इंतजार कर रहे हैं लोगों के चहरे शनिवार को उस समय खिल उठे जब बादल जम कर वरसे बारिश का ये दोर रईवार को भी जारी रहा बताय जा रहा है कि समूचे मध्यप्रदेश में बारिश जारी है उजेन में इन दो दिनों में भारी बारिश के चलते शिप्रा और गंभीर दोनों नदिया उफान पर है तेज बारिश के चलते उजेन में 24 गंटे में रिकॉर्ड तोड 17.5 इंच बारिश हुई इस तेज बारिश से उजेन में बार जैसे हालात हो गए है रामघाट पर शिप्रा का पानी घाट पर बने मंदीर और पुल तक पहुँच गया है कई शेत्रों में पानी भर गया है इन दोर में शनिवार सुबह 10 बजे शुरूई बारिश अभी भी जारी है अब तक शहर में सवानों इन से जादा बारिश हो चुकी है